हेलो गाइज, आप सभी को इस चैनल पे फिर से स्वागत है। यह हमारा नेक्स्ट लेक्चर है और इससे पहले वाले लेक्चर में इस क्वेश्चन को हम लोगों ने कवर किया था, यानी इससे पहले वाले लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन था अजय वॉरियर 2020 किन दो देशों के बीच हुआ था? तो सही जवाब था इंडिया और यूके के बीच। इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, यहां से स्टार्ट करते हैं। आपको बताना है कि the Indian war of independence किसने लिखा है? The Indian war of independence किसके द्वारा लिखा गया है? तो विनय दामोदर सावरकर के द्वारा। सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से जो semi high speed train Vande Mataram चला था किन दो जगहों के बीच चला था? इंडिया का first semi high speed train Vande Mataram Varanasi to New Delhi चला था, याद रखना है, पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदारो किस जिले में स्थित है? मोहनजोदारो जो है वो किस जिले में स्थित है? तो लरकाना जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है निम्नलिखित में से किसके द्वारा अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को अपॉइंट किया जाता है, यानी कि किसके द्वारा भारत के नियंत्रक और महालेखक परीक्षक की नियुक्ति किया जाता है? तो देखिए इसमें जो सही जवाब होगा इनमें से कोई नहीं। इससे पहले वाले लेक्चर में इस क्वेश्चन को हम लोगों ने डिस्कस किया था। आपको कमेंट करके बताना है कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को अपॉइंट कौन करता है, ठीक है, आपको बताना है। आगे बढ़ते हैं, next question, Ramsar convention is related to. Ramsar convention किससे संबंधित है? रामसर कन्वेंशन जो है वेटलैंड कंजर्वेशन यानी आर्द्र भूमि संरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस हॉलीवुड अभिनेत्री को 2020 में पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा गया? यानी किस हॉलीवुड अभिनेत्री को 2020 में पद्मश्री पुरस्कार मिला? तो इसका सही जवाब होगा कंगना रनौत को। थर्ड ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय यह निर्णय दिया कि संसद के पास संविधान के ढांचे में जो ढांचे के मूल ढांचे हैं इसको नष्ट करने की शक्ति जो है, यानी जो बेसिक स्ट्रक्चर संविधान का है उसको मतलब कि नष्ट करने की शक्ति नहीं है। किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने जो है यह निर्णय दिया था?
देखिए इसका सही जवाब होगा केशवानंद भारती में जो है सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया था कि जो संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर है इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं हो सकता है। तो यह याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट केस है ये केशवानंद भारती केस। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि निम्नलिखित घटनाओं का जो कालानुक्रम है इसको व्यवस्थित करना है और नीचे दिए गए जो कोड है जो आपको बताना है कि कौन सा घटना किस कालक्रम में हुआ था और इसको अगर व्यवस्थित रूप से सुसज्जित किया जाए तो किस कोड को यह जो है फुलफिल करेगा। तो देखिए पहला इसमें जो घटना है गांधी इरविन एग्रीमेंट है, दूसरा पूना पैक्ट है, तीसरा जो है आपका पूर्ण राष्ट्र की घोषणा है और चौथा है सविनय अवज्ञा आंदोलन। आपको बताना है कि इसके कालक्रम अनुसार जो है व्यवस्थित किया जाए तो ऑप्शन कौन सा सही होगा। देखिए इसमें सेकंड वाला ऑप्शन जो है आपका सही जवाब है। पहले जो है इसमें पूना पैक्ट हुआ था, इसके बाद आपका गांधी इरविन समझौता, इसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसके बाद पूर्ण राष्ट्रीय जो है पूर्ण राष्ट्र की घोषणा की गई थी। तो इस तरह से आपका टू वन फोर थ्री जो है सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि ऑपरेशन जो संजीवनी है किसके अंतर्गत भारत ने जो है आवश्यक दवाइयों और खाद्यान्न की आपूर्ति की, यानी संजीवनी जो ऑपरेशन है भारत ने हाल ही में किस देश को जो है आवश्यक दवाई और खाद्यान्न की आपूर्ति की है? तो संजीवनी किस देश के बीच जो है ऑपरेशन चलाया गया था? देखिए इसका सही जवाब होगा मालदीव के बीच। माल जो संजीवनी ऑपरेशन है मालदीव में चलाया गया था, याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्न में से किस हवा के कारण मानसून का जो है आगमन होता है? भारत में निम्न में से किस हवा के कारण मानसून का आगमन होता है? तो सही जवाब होगा दक्षिण पश्चिम हवाओं के कारण जो है भारत में मानसून का आगमन होता है। तो याद रखिएगा दक्षिण पश्चिम हवाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आ, मतलब कि ऊर्जा का एक गैर पारंपरिक स्रोत नहीं है? निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का एक गैर पारंपरिक स्रोत नहीं है?
आपका सही जवाब होगा थर्ड ऑप्शन, पशु के गोबर से ऊर्जा। इसके बारे में देख लेते हैं, जो ऊर्जा के स्रोत हैं, सोर्स ऑफ एनर्जी। देखिए सोर्स ऑफ एनर्जी दो तरह के हैं, एक होता है कन्वेंशनल सोर्स और एक होता है non conventional sources. Conventional sources में दो तरह के सोर्स होते हैं, एक होता है कमर्शियल, एक होता है नॉन कमर्शियल। कमर्शियल में आ, कोयला, पेट्रोलियम और इलेक्ट्रिसिटी आता है, और नॉन कमर्शियल में फायरवुड होता है, स्ट्रे होता है और ड्राइड डंग होता है, जो उपले होते हैं, इनके द्वारा जो है एनर्जी को प्राप्त किया जाता है। और नॉन कन्वेंशनल सोर्सेस में bio energy, solar energy, wind energy और टिडल एनर्जी और एनर्जी फ्रॉम अर्बन वेस्ट। इस तरह से जो है नॉन कन्वेंशनल सोर्सेस में जो है इस तरह का जो है सोर्स को प्राप्त किया जाता है, इस तरह से एनर्जी को प्राप्त किया जाता है। तो याद रखिएगा कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल सोर्सेस कौन कौन से हैं, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा के रूप में वर्णित किया है? डॉक्टर अंबेडकर ने निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा के रूप में वर्णित किया है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है फोर ऑप्शन। अगर आपने आर्टिकल 32 को पढ़ा होगा तो आपको याद होगा, और इसमें है कि जो संवैधानिक उपचार का अधिकार आर्टिकल 32 में दिया गया है, इसको अंबेडकर ने जो है संविधान का हृदय और आत्मा के रूप में जो है वर्णित किया है, डिस्क्राइब किया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो प्रमाणित बीज के बैग होते हैं इनका उपयोग किए जाने वाला टैग का जो रंग होता है किस रंग का होता है? प्रमाणित बीज बैग पर उपयोग किए जाने वाले टैग का रंग क्या होता है? जो सर्टिफाइड जो सीड के बैग होते हैं उन पे जो रंग होता है वो होता है नीला रंग का, यानी ब्लू। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि बाल श्रम जो अधिनियम है इसके अनुसार किस आय से कम के, सॉरी, किस आयु के कम के बच्चों को जोखिम भरे व्यवसाय में व्यवसाय में जो है नियोजन के लिए निषेध किया गया है। बाल श्रम अधिनियम के अनुसार किस आयु से कम के बच्चे को जो है जोखिम भरे व्यवसाय में नियोजन के लिए जो है निषिद्ध है, यानी कि 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को जो है जोखिम भरे व्यवसायों में इन्हें नियोजित नहीं कर सकते हैं। तो ए ऑप्शन आपका सही जवाब है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि किस वर्ष में राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति जो है शुरू हुई। किस वर्ष में राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति शुरू हुई? सही जवाब है 2013 में। नेक्स्ट, भारत में किस स्थान पर ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी स्थित है? ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी भारत में किस स्थान पर स्थित है? तो देखिए चेन्नई और गया, यानी आपका ए और बी दोनों ऑप्शन सही है, यानी सी ऑप्शन आपका सही जवाब होगा। चेन्नई और गया दोनों जगहों पर ऑफिसर्स ट्रेनिंग जो है एकेडमी है स्थित है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस कार्यक्रम के अंतर्गत भारत में पढ़े भारत बढ़े भारत राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम जो है है। निम्नलिखित में किस कार्यक्रम के अंतर्गत जो है भारत में पढ़े भारत बढ़े भारत राष्ट्रव्यापी जो है उप कार्यक्रम है, तो किसका उप कार्यक्रम है यह? एस एस ए का। तो याद रखिएगा, पढ़े भारत और बढ़े भारत यह राष्ट्रव्यापी उप कार्यक्रम है, किस कार्यक्रम के अंतर्गत? तो एस एस ए के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण एक है, किस प्रकार का निकाय है? राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण एक प्रकार का निकाय है, किस प्रकार का? तो एस्टूट जो है स्टैट्यूटरी बॉडी होता है, यानी नियामक निकाय होता है। याद रखिएगा, जो हमारा राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण है एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, नियामक निकाय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपको बताना है कि दिल्ली के किस सुल्तान ने कुतुब मीनार का काम पूर्ण करवाया था? दिल्ली के किस सुल्तान ने कुतुब मीनार का काम जो है पूर्ण करवाया था? सही जवाब होगा इल्तुतमिश ने। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि स्टार्टअप इंडिया स्कीम किस वर्ष लॉन्च की गई? स्टार्टअप इंडिया स्कीम किस वर्ष लॉन्च की गई? सही जवाब है 2016 में। नेक्स्ट है, आपको बताना है कि सेरिंग सेरिंगपट्टनम में जो ट्री ऑफ लिबर्टी है किसने लगाया था? तो सेरिंगपट्टनम में जो आजादी का वृक्ष है यानी ट्री ऑफ लिबर्टी है किसने लगवाया था? इसका सही जवाब होगा टीपू सुल्तान ने। Tree of liberty Tipu Sultan ने लगवाया था श्रीरंगपट्टनम में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के द्वारा आपको बताना है कि संविधान सभा के द्वारा गठित नियम प्रक्रिया समिति के सभापति कौन थे? संविधान सभा के द्वारा गठित नियम प्रक्रिया के सभापति कौन थे? सही जवाब है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का प्रथम यानी Asia first export processing zone was set up in 1965 at, यानी एशिया का प्रथम निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र वर्ष 1965 में कहां पर स्थापित हुआ था? एशिया का प्रथम निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र 1965 में कहां पर स्थापित हुआ था? कांडला में। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? इसका सही जवाब होगा बदरुद्दीन तैयब जी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेयरी किस देश की जो है घास का मैदान है? किस देश का घास का मैदान है प्रेयरी? प्रेयरी किस देश के घास का मैदान है? यानी prairie is a grassland of which country? तो देखिए प्रेयरी जो घास का मैदान है यूएसए में मिलता है, तो बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आयोग की अनुशंसा पर आरबीआई को जो है गठित किया गया था? आरबीआई का गठन किस आयोग की अनुशंसा पर हुआ था? आपको बताना है। चार ऑप्शन है, आपको इन चारों ऑप्शनों में से किस आयोग की अनुशंसा पे आरबीआई का गठन हुआ था बताना है। तो हिल्टन यंग आयोग के अनुशंसा पर आरबीआई का गठन हुआ था। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि सूर्य की जो सतह का तापमान है लगभग कितना होता है। Surface, surface temperature of sun is about, सूर्य की सतह का तापमान लगभग 6000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोबाइल एप्लीकेशन हम सफर जो हाल ही में समाचारों में था किस सेवा से जुड़ा हुआ है? हम सफर एक मोबाइल एप्लीकेशन है, यह हाल ही में समाचारों में देखा गया था। आपको बताना है कि यह किस सेवा से जो है हम सफर जुड़ा हुआ है। तो हम सफर जो ऐप है यह किस सेवा से जुड़ा हुआ है? ईंधन की होम डिलीवरी के सेवा से जो है जुड़ा हुआ है, डोर डिलीवरी ऑफ फ्यूल। हम सफर जो ऐप है इसको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयला किस प्रकार का जो है रॉक होता है, कोयला किस प्रकार की चट्टान है? तो बताइए, coal is which type of rock, कोयला किस प्रकार की चट्टान है? तो अवसादी, सेडिमेंट्री जो है कोयला किस प्रकार की चट्टान है? तो अवसादी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुसार स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा, इनका जो आदर्श है किसका? स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा का आदर्श किस देश के संविधान से जो है लिया गया है? भारतीय संविधान में स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा के आदर्श को किस देश के संविधान से लिया गया है? इसका सही जवाब होगा फ्रांस के संविधान से यह जो आ, भाईचारा का जो आदर्श है लिया गया है, समानता का जो आदर्श है लिया गया है और स्वतंत्रता का, समानता, स्वतंत्रता और भाईचारे के आदर्श को फ्रांस के संविधान से लिया गया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि नीति आयोग के द्वारा हाल ही में आ, सतत विकास उद्देश्यों पर प्रथम पायलट परियोजना के लिए कौन से केंद्र शासित क्षेत्र का चयन किया गया? नीति आयोग के द्वारा हाल ही में सतत विकास उद्देश्यों पर प्रथम पायलट परियोजना के लिए कौन से केंद्र शासित क्षेत्र का चयन किया गया है? तो सही जवाब होगा जम्मू कश्मीर। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है, जम्मू कश्मीर। आपको बताना है कि संविधान के किस भाग में यूपीएससी और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन से संबंधित प्रावधान को दिया गया है।
देखिए इसका सही जवाब होगा भाग चौदह में यूपीएससी और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन से संबंधित प्रावधान को जो है दिया गया है। तो इसका जो ऑप्शन होगा डी ऑप्शन सही होगा। इसके बाद आपको बताना है कि निम्नलिखित में से आ, कौन सी याचिका जो है अवैध निरोध से संबंधित है? कौन सी याचिका अवैध निरोध से संबंधित है? इसका सही जवाब होगा हैबियस कॉर्पस। इसका हिंदी होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, और मोटा मोटी कहें तो इसका अर्थ निकाल सकते हैं अपने शरीर को प्राप्त करना। हैबियस कॉर्पस मतलब होता है कि किसी भी व्यक्ति को अवैध रूप से गिरफ्तार किया जाता है तो हैबियस कॉर्पस जो याचिका है जारी किया जाता है। वैसे आप चारों जो याचिकाएं हैं इनके बारे में देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आते रहते हैं। किसी भी याचिका में आपको डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आपके साथ जो है इनका इन्फॉर्मेशन शेयर किया जाएगा, इनके बारे में डिस्कस कर लिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन किस वर्ष गठित हुआ था? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन किस वर्ष गठित हुआ था? इसका सही जवाब है उन्नीस सौ इक्यावन में। नेक्स्ट है, आपको बताना है कि गरीबी उन्मूलन किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था? गरीबी उन्मूलन किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था? सही जवाब पांचवी पंचवर्षीय योजना का। राइट आंसर है सी ऑप्शन। इसके बाद आपको बताना है कि वह किस प्रकार का बेरोजगारी कहलाती है जब उत्पादन क्षमता पर्याप्त मात्रा में नौकरी सृजन करने के लिए अपर्याप्त हो। वह किस प्रकार की बेरोजगारी कहलाती है जब उत्पादन क्षमता पर्याप्त मात्रा में नौकरी सृजन करने के लिए अपर्याप्त हो? वह संरचनात्मक बेरोजगारी कहलाती है। ये ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि एक सूरजमुखी का पौधा सूरज की ओर झुकता है, यह प्रतिक्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? यह प्रतिक्रिया क्या है? देखिए इसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन, फोटोनास्टिक। यानी एक सूरजमुखी का पौधा सूरज की ओर झुकता है, यह फोटोनास्टिक प्रतिक्रिया कहलाता है। यह फोटोनास्टिक प्रतिक्रिया है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहां पर हुआ था? गौतम बुद्ध का जन्म कहां पर हुआ था? इसका सही जवाब है D option Lumbini. Next question देखते हैं, आपको बताना है कि पौधे में तने या जड़ का घेरा के कारण बढ़ जाता है, यानी पौधे में तने या जड़ का घेरा किस कारण बढ़ जाता है? इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन, पार्श्व मेरिस्टेम के कारण जो है, जो होता है पौधे में तने या जड़ का घेरा बढ़ जाता है, तो पार्श्व मेरिस्टेम। लेटरल मेरिस्टेम भी याद रख सकते हैं, इंग्लिश में जो है आसानी होगा याद करने में, तो ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान the theory of economic drain of India का प्रतिपादन किसने किया था? The theory of economic drain of India का सिद्धांत दादा भाई नौरोजी ने दिया था। बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि जो पुरी में रथ यात्रा निकाली जाती है किस हिंदू देवता के सम्मान में निकाली जाती है? पूरी रथ यात्रा उड़ीसा में निकाली जाती है, किस हिंदू देवता के सम्मान में निकाली जाती है? तो सही जवाब होगा बी ऑप्शन, जगन्नाथ के सम्मान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि मई 2020 में वाइस एडमिरल विनय बधवार को भारत हाइड्रोग्राफी और व्यापक हिंद महासागर के क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए जो है पुरस्कार दिया गया। कौन सा पुरस्कार जो है इनको मिला है? इसका सही जवाब होगा थर्ड ऑप्शन, अलेक्जेंडर डेलरिम्पल। इनको जो है किनको? विनय बधवार को भारत हाइड्रोग्राफी और व्यापक हिंद महासागर के क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए जो है यह पुरस्कार दिया गया है, अलेक्जेंडर डेलरिम्पल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि श्री रंगपट्टनम की संधि टीपू सुल्तान और किनके बीच हस्ताक्षर किए गए थे? श्रीरंगपट्टनम की संधि पर टीपू सुल्तान और किनके बीच हस्ताक्षर किए गए थे? इसका सही जवाब होगा टीपू सुल्तान और कॉर्नवालिस के बीच, बी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा एकेडमी भारत में नृत्य, नाटक और संगीत के विकास को बढ़ावा देने के लिए जिम्मेदार है? निम्नलिखित में से कौन सा एकेडमी भारत में नृत्य, नाटक और संगीत के विकास को बढ़ावा देने के लिए जिम्मेदार है? इसका सही जवाब होगा बी ऑप्शन संगीत अकादमी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि सिविल सेवा के लिए प्रतियोगी परीक्षा की प्रणाली को सिद्धांत रूप में किस वर्ष जो है स्वीकार किया गया था? सिविल सेवा के लिए प्रतियोगी परीक्षा की प्रणाली के सिद्धांत को किस वर्ष स्वीकार किया गया? सही जवाब है बताइए अठारह सौ तिरपन। बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि भारत के संविधान के जो अनुच्छेद वन है, आर्टिकल वन है, इसमें भारत के वर्णन के लिए निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का उपयोग किया गया है? भारत के संविधान के जो अनुच्छेद वन है, इसमें भारत को वर्णन के लिए निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का उपयोग किया गया है? देखिए इसका सही जवाब होगा। इस क्वेश्चन का डिस्कशन हम लोगों ने इससे पहले वाले लेक्चर में भी किया था, तो आप देख सकते हैं यह क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, बार बार यह क्वेश्चन पूछा गया है। इसका सही जवाब होगा राज्यों का संघ, यानी थर्ड ऑप्शन आपका सही जवाब है। अनुच्छेद एक में भारत का वर्णन जो है राज्यों के संघ के रूप में जो है अभिव्यक्त किया गया है, राज्यों के संघ के रूप में जो है इसका वर्णन किया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि मधुबनी, जो मधुबनी है लोक चित्रों की एक शैली है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में यह लोकप्रिय है? मधुबनी लोक चित्रों की एक शैली है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में लोकप्रिय है? तो मधुबनी जो पेंटिंग है यह किस राज्य में लोकप्रिय है? तो सही जवाब होगा बिहार में। डी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद आपको बताना है कि कथक का शास्त्रीय नृत्य है, कथक एक शास्त्रीय नृत्य है किस आ, मतलब कहाँ का, कथक कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? तो कथक जो है उत्तरी भारत का आ, शास्त्रीय नृत्य है, याद रखिएगा। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि देखिए, which country conducts the football tournament name क्या बुंदेसलीगा। तो बुंदेसलीगा नामक फुटबॉल टूर्नामेंट कौन सा देश आयोजित करता है? इस नाम को याद रखिएगा, बुंदेसलीगा फुटबॉल टूर्नामेंट कौन देश आयोजित करता है? सही जवाब है जर्मनी।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि रणवीर ने सॉरी नोट्स ऑफ रणवीर, यानी रणवीर के नोट्स सूक्ष्म गैप हैं जो कि भीतर पाए जाते हैं। किसके भीतर पाए जाते हैं आपको बताना है। नोट्स ऑफ रणवीर सूक्ष्म गैप हैं जो किनके भीतर पाए जाते हैं। तो देखिए इसका सही जवाब होगा पहला वाला ऑप्शन, माइलिनेटेड अंश तंतु, यानी कि माइलिनेटेड जो एक्सॉन्स है, यहाँ पे जो होता है रणवीर के नोड्स सूक्ष्म गैप होते हैं जो इनके भीतर पाए जाते हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि स्वेज नहर जो स्वेज कैनाल है भूमध्य सागर को किससे जोड़ता है? स्वेज नहर भूमध्य सागर को किससे जोड़ता है? तो भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ता है, यानी आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि अशोक मेहता समिति ने 1978 में निम्न में से किस विषय पर अपनी रिपोर्ट को जो है प्रस्तुत की थी? उस विषय का नाम बताना है कि अशोक मेहता समिति 1978 में किस विषय पर अपनी रिपोर्ट को जो है प्रस्तुत की थी। बहुत इंपॉर्टेंट समिति है, याद रखिएगा, बहुत बार पूछा जा चुका है। इसका सही जवाब होगा पंचायती राज संस्था, यानी कि जो अशोक मेहता समिति है किससे संबंधित है? पंचायती राज संस्था से। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि निम्न में से किस शहर में संत आदिनाथ को समर्पित मध्यकालीन युग का जैन चैमुख मंदिर स्थित है? निम्न में से किस शहर में संत आदिनाथ को समर्पित मध्यकालीन युग का जैन चैमुख मंदिर स्थित है? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए? इसका सही जवाब होगा Ranakpur. Third option correct option है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि जो प्लासी का आ, लड़ाई हुआ था, प्लासी का युद्ध हुआ था, इसमें नवाब सिराजुद्दौला की हार हुई थी। एक मुख्य कारण था कि उनके कमांडरों में से एक, डॉट डॉट में आपको बताना है कि आ, कमांडरों में से एक किनके नेतृत्व वाली सेना ने कभी लड़ाई नहीं लड़ी थी।
प्लासी की लड़ाई में नवाब सिराजुद्दौला की हार का एक मुख्य कारण यह था कि उनके कमांडरों में से एक, इसका सही जवाब होगा मीर जाफर के नेतृत्व वाली सेना ने कभी भी लड़ाई नहीं लड़ी, यानी आपका मीर जाफर सही जवाब होगा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। इसलिए जो है प्लासी की लड़ाई में नवाब सिराजुद्दौला की हार का एक मुख्य कारण यह भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि वह घटना जिससे मादा युग्मक कुछ जीवों में निषेचन की क्रिया बिना नए जीव बनाने के लिए विकास से गुजरती हैं, इसे रोटीफर्स, हनीबीज, कुछ छिपकली होती हैं और पक्षियों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? इस क्वेश्चन को मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं। इस क्वेश्चन को अगर आप समझ नहीं पा रहे हैं तो इस तरह से समझ सकते हैं कि वह घटना आपको बताना है कि क्या कहलाती है जिसमें मादा युग्मज कुछ जीवों में निषेचन किए बिना नए जीव बनाने के लिए विकास से गुजरती हैं। जैसे कौन-कौन से जीव हैं? रोटीफर्स होते हैं, हनी बीज होता है, कुछ छिपकलियां होती हैं और कुछ पक्षियां भी होती है। इनको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? इस, इनको कहा जाता है पार्थेनोजेनेसिस, यानी सेकंड ऑप्शन आपका सही जवाब है। पार्थेनोजेनेसिस जो है यह घटना होती है। इस घटना के कारण मादा युग्मक कुछ जीवों में निषेचन किए बिना नए जीव बनाने के विकास से गुजरती हैं। आप उदाहरण में देख सकते हैं कौन-कौन से, रोटीफर्स, हनीबीज, कुछ छिपकली और कुछ पक्षियों को भी कहा जाता है। तो पार्थेनोजेनेसिस याद रखिएगा, ये वर्ड जो है इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि लाल बहादुर शास्त्री का जन्म कब हुआ था? लाल बहादुर शास्त्री का जन्म 2 अक्टूबर 1904 को हुआ था। थर्ड ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि आ, दूध किसका घटिया स्रोत है, यानी अच्छा स्रोत नहीं है। दूध किसका अच्छा स्रोत नहीं है? दूध में क्या नहीं मिलता है, यानी आप इस रूप में समझ सकते हैं। तो देखिए विटामिन सी जो है दूध में नहीं मिलता है। दूध जो होता है विटामिन सी का घटिया स्रोत है। यहाँ पे जो है विटामिन सी की थोड़ा भी उपलब्धता नहीं है, तो इसलिए दूध को घटिया स्रोत विटामिन सी का कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि पुलिस द्वारा नशे में गाड़ी चलाने वालों की सांस की जांच के लिए फिल्टर पेपर पर क्या होता है?
जो पुलिस के द्वारा नशे में गाड़ी चला, मतलब कि पुलिस द्वारा जो जांच की जाती है, जो लोग नशे में गाड़ी चलाते हैं उनके जांच के लिए फिल्टर पेपर पर एक आ, मतलब कि कह सकते हैं अम्ल का लेप होता है, वह कौन सा अम्ल होता है आपको बताना है। जो नशे में गाड़ी चलाते हैं उनके जांच के लिए जो फिल्टर पेपर होता है उन पर किस प्रकार का अम्ल का लेप होता है? तो पोटेशियम डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल का, यानी ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में किस एंजाइम के द्वारा बदल दिया जाता है? ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में किस एंजाइम के द्वारा बदल दिया जाता है? देखिए इसमें आपका सही जवाब होगा उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक भी, यानी ई ऑप्शन आपका सही जवाब है। आप बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि केंद्र सरकार के संबंधों का अध्ययन करने के लिए निम्न में से किस राज्य के राजमन्नार समिति को नियुक्त किया गया है? केंद्र सरकार के संबंधों का अध्ययन करने के लिए निम्न में से किस राज्य के राजमन्नार समिति को नियुक्त किया गया है? इसका सही जवाब होगा तमिलनाडु की सरकार, डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि पद्मश्री सुदर्शन पारी को जाना जाता है, किस चीज के लिए जाना जाता है? पद्मश्री सुदर्शन पारनी को सैंड आर्टिस्ट के रूप में जाना जाता है, डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा एक मोनाटोमिक है? तो मोनाटोमिक जो है इसमें से यानी चार ऑप्शनों में से फोर ऑप्शन जो हीलियम है मोनाटोमिक है। आ, कुछ डेटा है यहाँ पर देख लेते हैं, मोनाटोमिक, डायटोमिक, ट्रेटोमिक और पोलेटोमिक कौन कौन से होते हैं। तो देखिए मोनाटोमिक में एच हीलियम होता है, कॉपर होता है, सिल्वर होता है, कार्बन होता है। डायटोमिक में हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। ट्राइटोमिक में ओजोन होता है और पोलेटोमिक में फास्फोरस और सल्फर होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा धार्मिक समूह प्रतिवर्ष व्यवहारिक जीवन में दस सार्वभौमिक गुणों का पालन करते हुए आत्मनिर्भरता और उत्थान के लिए कौन सा पर्व मनाता है? पर्युषण पर्व मनाता है। किस धार्मिक समूह के द्वारा जो है पर्युषण पर्व मनाया जाता है?
तो देखिए इसका सही जवाब होगा जैन धर्म। जैन धर्म के लोग जो होते हैं पर्युषण पर्व मनाते हैं प्रतिवर्ष व्यवहारिक जीवन में दस सार्वभौमिक गुणों का पालन करते हुए और आत्मनिर्भरता उत्थान के लिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं किस प्रकार का क्वेश्चन है। आपको बताना है कि पश्चिम में स्वामी विवेकानंद नई खोजों के लेखक कौन है? पश्चिम में स्वामी विवेकानंद नई खोजों के लेखक कौन है? इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन मैरी लुइस बर्ग। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है, जायद मेडल जो होता है, जायद मेडल आपको बताना है कि किस देश का शीर्ष नागरिक सम्मान है? जायद मेडल किस देश का शीर्ष नागरिक सम्मान है? सही जवाब होगा सऊदी अरब का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के चुनाव आयोग के द्वारा पहली बार मतदाता सत्यापन योग्य पेपर ऑडिट ट्रेल यानी जो डब्ल्यू पी ए टी होता है, इस प्रणाली का उपयोग किया गया था। भारत के चुनाव आयोग के द्वारा पहली बार मतदाता सत्यापन योग्य पेपर ऑडिट ट्रेल का प्रणाली का जो है उपयोग किया गया था। आपको बताना है कि किस चुनाव आयोग के द्वारा। तो देखिए इसका सही जवाब होगा यह जो प्रणाली अपनाया गया था, यानी इसका उपयोग, इस प्रणाली का उपयोग किया गया था कहाँ पे? तो नागालैंड में नोक्सेन विधानसभा क्षेत्र में। तो बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपको बताना है कि वासुदेव बलवंत जो फड़के हैं इतिहास में क्यों जाने जाते हैं, किस लिए जाने जाते हैं? वासुदेव बलवंत फड़के इतिहास में क्यों जाने जाते थे? उन्होंने 1870 के दशक में अंग्रेजों के खिलाफ सशस्त्र विद्रोह का नेतृत्व किया था, इसलिए वासुदेव बलवंत फड़के को जो है इतिहास में इस चीज के लिए जाना जाता है। तो आपका सी ऑप्शन सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर कौन थे? जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ थे। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। चौबीसवें कौन थे? महावीर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि मानव जो शरीर होता है, जो ह्यूमन बॉडी होता है, मानव शरीर के किस अंग के द्वारा ग्रंथि का विकास होता है? मानव शरीर के किस अंग के द्वारा ग्रंथि का विकास होता है?
सही जवाब होगा पिट्यूटरी ग्लैंड। ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन यूएसए की अस्थाई, सॉरी स्थानीय जो है लोकल विंड है? यूएसए की लोकल विंड का नाम बताना है, इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा है? तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की स्थानीय हवा का जो नाम है वह है Chinook, A option. Next question है, आपको बताना है कि इंडिया के संविधान के अनुसार मानव तस्करी यानी जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, इंडिया के संविधान के अनुसार मानव तस्करी और जबरन श्रम निषेध निम्नलिखित में से किस लेख में वर्णित है, किस अनुच्छेद में वर्णित है? मानव तस्करी और जबरन श्रम निषेध किस अनुच्छेद में दिया गया है? सही जवाब होगा आर्टिकल 23 में। आर्टिकल 23 में जो है आ, मानव तस्करी और जबरन श्रम निषेध का जो है वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपको बताना है कि कार्बन के अणु एक साथ ग्रेफाइट में निम्नलिखित में से किस बॉन्ड में बंधे होते हैं? कार्बन के अणु molecules of carbon are held together by which of the following bond in graphite. Carbon के अणु एक साथ ग्रेफाइट में निम्नलिखित में से किस बॉन्ड में होते हैं? तो सही जवाब बताइए, सहसंयोजक बॉन्ड में, यानी आपका सी ऑप्शन सही जवाब है, कोवैलेंट बॉन्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि के के वेणुगोपाल भारत में निम्नलिखित में से कौन से महत्वपूर्ण पद पर हैं? के के वेणुगोपाल भारत में निम्नलिखित में से कौन से महत्वपूर्ण पद पर अभी है, आपको बताना है। सही जवाब क्या होगा? तो के के वेणुगोपाल जो है ये अटार्नी जनरल है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि वर्ष 1919 में निम्नलिखित में से किस घटना के कारण रविंद्रनाथ टैगोर अपना नाइटहुड त्याग दिया था? इनका उपाधि था, उपाधि जो मिला हुआ था नाइटहुड का, किस घटना के कारण रविंद्रनाथ टैगोर ने 1919 में त्याग दिया था?
देखिए इसका सही जवाब क्या होगा आपको पता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही जवाब है जालियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में हुआ था और इसी के कारण, इस घटना के कारण रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपने नाइटहुड की उपाधि को जो है त्याग दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लखनऊ में, लखनऊ 1916 में कांग्रेस अधिवेशन के नरमपंथी धड़े के अध्यक्ष तिलक और उनके समर्थकों ने कांग्रेस में वापस आने का स्वागत किया था। किसने किया था या थे, कौन थे? लखनऊ 1916 में कांग्रेस अधिवेशन के नरमपंथी धड़े के अध्यक्ष तिलक और उनके समर्थकों ने कांग्रेस में वापस आने का स्वागत किया था। यह था, कौन थे? अंबिका चरण मजमूदार। फर्स्ट ऑप्शन जो है आपका सही जवाब होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जो फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन यानी कि भारत में जो चौथी औद्योगिक क्रांति के लिए केंद्र के रूप में शुरू की जाने वाली विश्व आर्थिक मंच के द्वारा चुनी गई परियोजना कौन सी है? भारत में चौथी औद्योगिक क्रांति के लिए केंद्र के रूप में शुरू की जाने वाले विश्व आर्थिक मंच के द्वारा चुनी गई परियोजना कौन सी है? तो देखिए इसमें इस परियोजना में जो शामिल है ड्रोन्स, ब्लॉकचेन और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यानी इन तीनों को जो है विश्व आर्थिक मंच के द्वारा परियोजना में जो है शामिल किया गया है। तो ऑल ऑफ द एबव जो होगा आपका करेक्ट ऑप्शन होगा फोर ऑप्शन। तो याद रखिएगा इन तीनों को जो है इस मंच के द्वारा जो है शामिल किया गया है। फोर जो चौथी औद्योगिक क्रांति है इसमें, तो ऑल ऑफ द एबव. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि वाष्पीकरण की प्रक्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? वाष्पीकरण की प्रक्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? आ, ए ऑप्शन कह रहा है कि यह नमी के स्तर पर निर्भर नहीं करती है, बी कह रहा है यह सतह के क्षेत्र में वृद्धि होने पर बढ़ती है, और सी कह रहा है यह हवा की गति में वृद्धि होने पर घटती है। बताइए इसमें कौन सा सही जवाब होगा? वाष्पीकरण के प्रक्रिया के बारे में यह सतह के क्षेत्र में वृद्धि होने पर बढ़ती है, बी ऑप्शन आपका सही जवाब है।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किसने गणित में फील्ड्स पदक जीता है? किन लोगों ने गणित में फील्ड्स पदक जीता है? तो देखिए इसमें जो नाम दिया गया है अक्षय वेंकटेश, कैचर बिरकर और पीटर एस्कॉल, ये तीनों लोग जो है फील्ड्स पदक को जीते हैं गणित के क्षेत्र में, यानी उपयुक्त में से सभी, यानी ऑल ऑफ द एबव आपका ऑप्शन होगा। तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि सागरीय यानी जो मरीन कल्चर है, सागरीय कृषि है, इसका क्या अभिप्राय है? सागरीय कृषि से आपका क्या अभिप्राय है आपको बताना है। इसका जो अभिप्राय है वह यह है कि यह एक्वाकल्चर की एक विशेष शाखा है। सागरीय जो कृषि है यह एक्वाकल्चर की एक विशेष शाखा है। तो पहला ऑप्शन आपका सही जवाब होगा। बाकी टू थ्री फोर जो ऑप्शन है आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि बनी ग्रासलैंड कहां पर स्थित है? बनी ग्रासलैंड गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन का उद्देश्य निम्नलिखित में है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन में आ, जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन एन एफ एस एम का जो उद्देश्य है निम्नलिखित में है, क्या क्या है? इस मिशन के तहत किस किस को कवर किया गया आपको ये बताना है। तो आप यहाँ पे ऑप्शन को देख सकते हैं और जो सही ऑप्शन है आप चूज कर सकते हैं। देखिए इसमें जो ऑप्शन होगा आपका सेकंड ऑप्शन सही जवाब है। सेकंड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन में कौन कौन सा है आप देख सकते हैं। पहला है यानी दलहन, सब्जियां नहीं है, चावल है, गेहूं है और मोटे अनाज है, फल नहीं है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि जो लिटमस होता है, लिटमस सॉल्यूशन, इसका रंग क्या है जब यह ना तो अम्लीय है और ना ही क्षारीय है। लिटमस सॉल्यूशन का रंग क्या है जब यह ना तो क्षारीय होता है ना अम्लीय, तो इसका रंग होगा बताइए पर्पल, बैगनी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने लोकसभा के कुल सदस्यों के 15% मंत्रियों की परिषद के आकार को प्रतिबंधित कर दिया? किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने लोकसभा के कुल सदस्यों के 15% मंत्रियों के परिषद के आकार को प्रतिबंधित कर दिया? इसका सही जवाब होगा इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003। इसके माध्यम से लोकसभा में कुल सदस्यों के 15% मंत्रियों के परिषद के आकार को जो है प्रतिबंधित कर दिया गया था। तो याद रखिएगा इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्नलिखित गवर्नर जनरल, निम्नलिखित गवर्नर जनरल इन पर विचार करिए, उन्हें सही कोड का आ, चुनकर कालानुक्रम, जो कालानुक्रमिक क्रम है इसमें आपको व्यवस्थित करना है। तो गवर्नर जनरलों पर विचार करके आपको उनके कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है कि कौन सा गवर्नर जनरल पहले, इसके बाद कौन, इसके बाद कौन। तो इसमें देखिए, अगर आप यहाँ पे देखिएगा तो इसमें जो सही जवाब होगा यानी पहले जो आएंगे वो आएंगे आपका जॉन लॉरेंस, ठीक है। तो फर्स्ट में यानी सी, इसके बाद ए लॉर्ड लिटन, इसके बाद डी लॉर्ड, सॉरी बी नहीं, लॉर्ड डी में है लॉर्ड डफरिन, और इसके बाद आपका आएगा लॉर्ड बी, मतलब सॉरी बी लॉर्ड कर्जन। फिर से मैं इसको रिपीट कर रहा हूं, अगर इन गवर्नर जनरलों का कालक्रम अगर आप व्यवस्थित करिएगा तो पहले आएंगे जॉन लॉरेंस, इसके बाद लॉर्ड लिटन, इसके बाद लॉर्ड डफरिन, लास्ट में लॉर्ड कर्जन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी जो है आ, सही मेल नहीं खाती है, कौन सा पेयर है जो सही मैच नहीं है। तो पहला देखिए सही मैच है मलक्का जल मडरू मध्य अंडमान सागर में है। दूसरा जो है युकाटन स्ट्रेट कैरिबियन सागर में है, लेकिन जो तीसरा सुंडा स्ट्रेट है वह गल्फ ऑफ अदन में नहीं है, अदन की खाड़ी में नहीं है। यानी कि आपका जो थर्ड ऑप्शन है सही जवाब होगा, यह सही सुमेलित नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कुल क्षेत्रों के प्रतिशत हिस्सेदारी के मामले में निम्न से निम्न प्रकार की भारत की मिट्टी को व्यवस्थित आपको करना है, यानी कि जिस मिट्टी का प्रतिशत हिस्सेदारी आ, सबसे ज़्यादा है, उस क्रम में आपको, घटते क्रम में आपको जो है सही कोड को चुनना है। तो देखिए सबसे ज़्यादा भारत में प्रतिशत का अगर रूप में बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा किस मिट्टी का प्रतिशत सबसे ज़्यादा है? तो इसमें देखिए आपका जो सही जवाब होगा वो होगा थर्ड ऑप्शन, यानी सबसे ज़्यादा प्रतिशत वाला मिट्टी है रेड सॉइल, इसके बाद ब्लैक सॉइल, इसके बाद डेजर्ट सॉइल और लास्ट में लेटराइट सॉइल। तो यह जो है प्रतिशत हिस्सेदारी के मामले में निम्न से निम्न प्रकार की भारत की मिट्टी को व्यवस्थित क्रम है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे बड़ा आदिवासी समूह है? भारत का सबसे बड़ा आदिवासी समूह निम्नलिखित में से कौन सा है, आपको बताना है। इसका सही जवाब होगा भील। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपको बताना है कि भारतीय प्रति, प्रतिस्पर्धा आयोग यानी सीसीआई जो है इसका उद्देश्य क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, उद्देश्य क्या है सीसीआई का यानी भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का। इसमें चार उद्देश्य दिए गए हैं, आपको बताना है कि सीसीआई का इनमें से कौन-कौन सा उद्देश्य है। पहला जो उद्देश्य दिया गया, भारत के बाजारों में अन्य प्रतिभागियों द्वारा किए गए व्यापार की स्वतंत्रता सुनिश्चित करने के लिए। दूसरा है उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा के लिए। तीसरा जो उद्देश्य इसमें दिया गया बाजारों में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने और बनाए रखने के लिए। और चौथा है प्रतिस्पर्धा पर होने वाले और प्रतिकूल प्रभाव को रोकने के लिए। तो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का इन चारों में से जो उद्देश्य है वह है फोर ऑप्शन, यानी कि पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा सभी। ध्यान रखिएगा, जो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का उद्देश्य है, पहला जो उद्देश्य था भारत के बाजारों में अन्य प्रतिभागियों के द्वारा किए गए व्यापार की स्वतंत्रता सुनिश्चित करने के लिए, दूसरा उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा के लिए, तीसरा बाजार में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने और बनाए रखने के लिए, और चौथा प्रतिस्पर्धा पर होने वाले और प्रतिकूल प्रभाव को रोकने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि ग्लास प्रिज्म के द्वारा श्वेत प्रकाश के फैलाव के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा स्पेक्ट्रम सबसे अधिक झुकता है?
ग्लास प्रिज्म के द्वारा श्वेत प्रकाश के फैलाव के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा स्पेक्ट्रम में सबसे अधिक झुकता है, कौन सा रंग? तो सही जवाब होगा वायलेट, यानी कि सेकंड ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि जो प्लासी का युद्ध हुआ था कब हुआ था? बैटल ऑफ प्लासी कब हुआ था? प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में हुई थी। ये ऑप्शन आपका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है कि रविन्द्रनाथ टैगोर जन गण मन को भारत के राष्ट्रीय गान के रूप में अपनाया गया। इनके गान को जन गण मन को जो है भारत के राष्ट्रीय गान के रूप में अपनाया गया। उक्त गीत के कितने श्लोकों को अपनाया गया है, आपको ये बताना है। जन गण मन रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा मतलब कि लिखा गया, इनके द्वारा लिखा गया यह गीत है जन गण मन, जो भारत के राष्ट्रीय गान के रूप में अपनाया गया है। यह गीत है जो जन गण मन, बताना है कि कितने श्लोकों को जो है भारतीय राष्ट्रीय गान में जो है अपनाया गया है, कितने श्लोक के लाइनों को। तो देखिए इसमें जो सही जवाब होगा, पहला जो श्लोक है इसी को सिर्फ अपनाया गया है, तो ये ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि डांडिया एक लोक नृत्य है कहाँ की? डांडिया एक लोक नृत्य है कहाँ की? तो सही जवाब होगा गुजरात की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि सत्यमेव जयते शब्द जो है भारत के प्रतीक चिन्ह के आधार प्लेट के नीचे से लिया गया है, कहां से जो लिया गया है आपको बताना है। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? सही जवाब है मुंडक उपनिषद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि साहित्य अकादमी का मुख्यालय कहां पर है? साहित्य अकादमी का मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में विश्व के सबसे बड़े वर्षा वन को जलाने के लिए चर्चा में था? निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में विश्व के सबसे बड़े वर्षा वन को जलाने के लिए चर्चा में था? सही जवाब है मैक्सिको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत में दादा भाई नौरोजी ने पहली बार अवधारणा पर चर्चा की थी, किस अवधारणा पर चर्चा की थी?
स्वतंत्र भारत में दादा भाई नौरोजी ने पहली बार गरीबी रेखा की अवधारणा पर चर्चा की थी, यानी पॉवर्टी लाइन। थर्ड ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि नीरू और मीरू यह जो मतलब कार्य नीरू मीरू की स्थिति में एक वाटर सेट प्रबंधन कार्यक्रम है कहाँ की? तो नीरू मीरू बताइए कहाँ की कार्यक्रम है? सही जवाब है आंध्र प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालीकोट का जो युद्ध हुआ था किस वर्ष हुआ था? बैटल ऑफ तालीकोटा किस वर्ष हुआ था? तो तालीकोटा का युद्ध 1565 में हुआ था। सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। आपको बताना है कि इस खाली स्थान पर क्या भरा जाएगा कि तरंगों में दृश्य प्रकाश तरंगे, दृश्य प्रकाश तरंगे जो है, तरंगों में दृश्य प्रकाश तरंगे, एक्सरे, गामा किरणें, रेडियो तरंगे और माइक्रोवेव्स, पराबैंगनी और अवरक्त मतलब तरंगे जो हैं शामिल है। किस आ, मतलब कि तरंगों में जो है दृश्य प्रकाश तरंगे, एक्सरे, गामा किरणें, रेडियो तरंगे, माइक्रोवेव्स, पराबैंगनी और अवरक्त तरंगे शामिल है। इसका सही जवाब होगा विद्युत चुंबकीय तरंगों में। फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद आपको बताना है कि जो खाली स्थान दिया गया है यहां पर आपको भरना है कि एक स्वाभाविक रूप से होने वाली घटना है जो पृथ्वी के ताप के लिए जिम्मेदार है। वह कौन सी स्वाभाविक रूप से होने वाली घटना है जो पृथ्वी के ताप के लिए जिम्मेदार है? इसका सही जवाब होगा green house effect. Green house प्रभाव जो है एक स्वाभाविक रूप से होने वाली घटना है जो पृथ्वी के ताप के लिए जिम्मेदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि हम्पी एक सांस्कृतिक धरोहर स्थल भारत के किस राज्य में स्थित है? हम्पी एक सांस्कृतिक धरोहर स्थल है जो भारत के, के किस राज्य में है? तो भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित है। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि मानव हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? मानव मानव हृदय में फोर चैम्बर होते हैं। सी ऑप्शन आपका सही जवाब होगा, होगा चार का छह होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आ, कौन सी पुस्तक लिखी?
सुभाष चंद्र बोस के द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है, इन चार ऑप्शनों को देखकर आपको बताना है कि कौन सी लिखी गई है। तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा जो लिखा गया है वो है आपका the Indian struggle. Next question है, आपको बताना है कि इसमें दिया गया कि गांधी को उम्मीद थी कि भारत के दो प्रमुख धार्मिक डॉट डॉट के साथ असहयोग को जोड़कर समुदाय हिंदू और मुस्लिम सामूहिक रूप से औपनिवेशिक शासन का अंत कर सकते हैं। गांधी जी को उम्मीद थी कि भारत के दो धार्मिक जो आंदोलन था या विद्रोह था, इसके साथ सहयोग को जोड़कर जो है, सॉरी, असहयोग आंदोलन को जोड़कर समुदाय हिंदू और मुस्लिम सामूहिक रूप से औपनिवेशिक शासन का अंत कर सकते हैं। आपको बताना है कि वह कौन सा आंदोलन था जो असहयोग को, असहयोग आंदोलन को जोड़कर जो है यह गांधी जी की जो उम्मीद थी पूरा करती थी। इसका सही जवाब है खिलाफत आंदोलन। फोर ऑप्शन आपका सही जवाब है। गांधी जी को उम्मीद था कि भारत के दो धार्मिक और दो प्रमुख धार्मिक कौन कौन, खिलाफत आंदोलन और इसके साथ असहयोग आंदोलन को जोड़ दे, जोड़ दिया जाए तो समुदाय हिंदू और मुस्लिम सामूहिक रूप से औपनिवेशिक, औपनिवेशिक शासन का जो है अंत कर सकते हैं। तो याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है कि किस लेखक ने प्रसिद्ध उपन्यास सवा सेर गेहूं लिखा है। सवा सेर गेहूं के लेखक कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत ही अच्छा नोवेल है। यह प्रेमचंद्र के द्वारा लिखा गया है सवा सेर गेहूं। आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है कि आसनी संकट नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? आसनी संकट किसके द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है? तो देखिए इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन विभूतिभूषण बंदोपाध्याय के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि उत्तर में भूटान और अरुणाचल प्रदेश की सीमा किस भारतीय राज्य से लगती है? नागालैंड और पूर्व में मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा और दक्षिण में बांग्लादेश और पश्चिम में बंगाल। पश्चिम में कौन सा राज्य आएगा? आप मैप को उठाकर देख सकते हैं। इस पूरी जो लोकेशन है उस मैप में आप इंडिकेट कर सकते हैं। इस पूरी मैप को आप देख सकते हैं। देखिए इसमें जो सही जवाब होगा जो पश्चिम में जो आएगा वो होगा आपका असम। तो फोर ऑप्शन आपका इसमें सही जवाब है, असम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालय से निकलती है? कौन सी नदी हिमालय से निकलती है? सही जवाब है ब्रह्मपुत्र। आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है कि जिम कॉर्बेट पार्क को बाघ संरक्षित क्षेत्र कब घोषित किया गया था? जिम कॉर्बेट पार्क को बाघ संरक्षित क्षेत्र कब घोषित किया गया था? सही जवाब है 1973 एडी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि महान संगीतज्ञ अमीर खुसरो, इन्होंने कौन सा वाद्य यंत्र बनाया था? महान संगीतज्ञ अमीर खुसरो ने कौन सा वाद्य यंत्र बनाया? इसका सही जवाब होगा sitar, B option. Next question है, आपको बताना है कि इमल्सीकरण निम्न में से किसके पाचन के लिए आवश्यक है? इमल्सीकरण किसके पाचन के लिए आवश्यक है? तो वसा के लिए। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वासेक्टोमी एक शल्य क्रिया है। वासेक्टोमी एक शल्य क्रिया है, किस प्रकार की शल्य क्रिया है? तो पुरुषों में गर्भ, गर्भ निरोधक के लिए। तो आपका बी ऑप्शन सही जवाब है। वासेक्टोमी पुरुषों में गर्भ निरोधक के लिए जो है शल्य क्रिया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्न में से कौन सी नदी जो है दक्षिण गंगा जानी जाती है? कौन सी नदी दक्षिण गंगा के रूप में जानी जाती है? तो इसका सही जवाब होगा कावेरी, बी ऑप्शन। और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि फांसी पर चढ़ने से पहले किसने भारत को फिर से संगठित होने के तक अपनी राह को बरकरार रखने की इच्छा व्यक्त की थी और पुनर्मिलन प्राप्त होने के बाद उन्हें सिंधु में फेंक देने के लिए विचार को रखा था। उस व्यक्ति का नाम बताना है किसने भारत को फिर से संगठित होने तक अपनी राह को बरकरार रखने की इच्छा व्यक्त की और पुनर्मिलन प्राप्त होने के बाद उन्हें सिंधु में फेंक दिया जाए, ऐसा उन्होंने आ, मतलब कि इच्छा व्यक्त की थी। उनका नाम था नाथुन नाथुन राम गोडसे। बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि 1976 में आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? जब 1976 में आपातकाल की घोषणा हुई थी उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे, आपको बताना है।
इसका सही जवाब है फखरुद्दीन अली अहमद। जब 1976 में आपातकाल की उद्घोषणा हुआ था तो उस समय राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम कौन सा है? अलकनंदा और मंदाकिनी कहां पे एक साथ मिलती हैं? तो सही जवाब है रुद्रप्रयाग में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि जो आ, एक बुक का नाम है his holiness the fourteenth Dalai Lama, तो बताइए कि इस पुस्तक के लेखक कौन है? His holiness the fourteenth Dalai Lama an illustrated biography, इस पुस्तक के लेखक हैं तेजिन ग्याचे तेथोंग। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। His holiness the fourteenth Dalai Lama an illustrated biography पुस्तक के लेखक तेचिन ग्याचे तेथोंग है। ये ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि किस मंत्रालय ने 28 जून से 22 जून 2020 को संकल्प पर्व मनाया? किस मंत्रालय ने 28 जून से 12 जून तक, 28 जून से 22 सॉरी, अठारह, 28 जून से 22 जुलाई 2020 तक संकल्प पर्व मनाया? तो संस्कृति मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि जो क्लोव होता है, लौंग होता है, प्राप्त होता है, किससे प्राप्त होता है? लौंग से क्या प्राप्त होता है? तो देखिए फ्लावर बर्ड्स आपको प्राप्त होते हैं, फ्लावर बर्ड्स से जो है लौंग प्राप्त होता है। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि भारतीय वायुसेना ने अपना अट्ठास मतलब कि अट्ठासीवा स्थापना दिवस किस तारीख को मनाया था? यानी eighteen, eighteen eighth foundation day of which day, date Indian air force celebrate. तो भारतीय वायुसेना ने अपना अट्ठासीवा स्थापना दिवस कब मनाया था? तो 8 अक्टूबर को। बीस, सॉरी, बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन कठिन पानी में उच्च मात्रा में मौजूद है? कौन सा संयोजन कठिन पानी में यानी हेवी वाटर में उच्च मात्रा में मौजूद है?
इसका सही जवाब होगा कैल्शियम और मैग्नीशियम। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि आ, मंत्री किरण रिजिजू और केंद्रीय आदिवासी कल्याण मंत्री ने खेलो इंडिया ई पाठशाला की शुरुआत की। पहला वेबिनार किस खेल पर आयोजित किया गया था? मंत्री किरण रिजिजू और केंद्रीय आदिवासी कल्याण मंत्री ने खेलो इंडिया ई पाठशाला की शुरुआत की है। पहला वेबिनार किस खेल पर आयोजित किया गया था? इसका सही जवाब है तीरंदाजी, याद रखिएगा। तो आपका जो बी ऑप्शन है सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि उस भारतीय अंपायर का नाम बताना है जो आगामी 2020-21 के लिए अंपायरों के आईसीसी के एथलीट पैनल में शामिल था। उस भारतीय अंपायर का नाम बताइए जो आगामी 2020-21 के लिए अंपायरों के आईसीसी के एथलीट पैनल में शामिल था। इसका सही जवाब होगा Nitin Menon. C option correct option है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि सरिस्का और रणथंभौर निम्नलिखित में आ, किसके लिए जो है आ, भंडारण है? सरिस्का और रणथंभौर निम्नलिखित में से किसके लिए आ, जो है जाना जाता है? तो बाघों के भंडारण के लिए यहाँ पे बाघों की संख्या जो है ज्यादा है, तो इसके लिए सरिस्का और रणथंभौर को जो है जाना जाता है। तो बाघ के लिए टाइगर, सी ऑप्शन आपका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र उप, मतलब कि एकमात्र अध्यक्ष पूछा गया, एकमात्र अध्यक्ष कौन थे जिन्होंने निर्वाचित होने के बाद भी राष्ट्रपति पद से इस्तीफा दे दिया था? तो स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र अध्यक्ष कौन थे जिन्होंने निर्वाचित होने के बाद भी राष्ट्रपति पद से अपना इस्तीफा दे दिया था? तो सही जवाब होगा, आपको पता ही है, सुभाष चंद्र बोस थे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल के प्रभाव से जुड़े हैं। फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल के प्रभाव से जुड़े हैं, बताइए इसमें सही जवाब क्या होगा? किससे जुड़े हुए हैं? समवर्ती पर चुंबकीय क्षेत्र, मैग्नेटिक फील्ड ऑन जो है बताइए कॉन्करेंट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने जो है अभिनंदन योजना, अभिनंदन स्कीम शुरू की है? किस राज्य सरकार ने?
तो अभिनंदन स्कीम को असम में ने, असम सरकार जो है इसने शुरू किया है। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि किस सरकार ने कोविड नाइन्टीन रोगियों पर प्लाज्मा थेरेपी परीक्षण प्रोजेक्ट प्लेटिना शुरू किया? किस सरकार ने कोविड नाइन्टीन रोगियों पर प्लाज्मा थेरेपी प्रशिक्षण प्रोजेक्ट प्लेटिना शुरू किया है? तो सही जवाब होगा महाराष्ट्र सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि दक्षिण भारत का ज्ञान सरस्वती मंदिर किस स्थान पर स्थित है? ज्ञान सरस्वती सरस्वती जो मंदिर है दक्षिण भारत में किस स्थान पर स्थित है? तो सही जवाब होगा बसर। दक्षिण भारत का ज्ञान सरस्वती मंदिर जो है बसर में स्थित है, बसर पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि वहाबी आंदोलन जो था इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? वहाबी आंदोलन का मुख्य उद्देश्य आपको बताना है। इसका सबसे मुख्य उद्देश्य था इस्लाम को शुद्ध करना, यानी प्यूरिफाई इस्लाम। बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि पिनाका एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है जिनका नाम शिव के धनुष के नाम पर रखा गया है। 44 सेकेंड की अवधि में यह कितने रॉकेटों को फायर कर सकता है? जो पिनाका है यह एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है जिसका नाम शिव के धनुष के नाम पर रखा गया है। यह 44 सेकेंड में जो 12 रॉकेट है इसको फायर कर सकता है। तो याद रखिएगा 44 सेकंड में कितने रॉकेटों को फायर कर सकता है? तो 12 रॉकेटों को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि आयोडेक्स, आयोडेक्स एक दर्द राहत बाम है, इसमें गंध होती है, किस चीज की गंध होती है? इसमें जो गंध होती है मिथाइल सैलिसाइलेट की। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि 2019-20 के लिए फुटबॉल लेखक संघ एफ डब्ल्यू ए का फुटबॉल ऑफ द ईयर से सम्मानित किया गया है किनको? इसका सही जवाब होगा जॉर्डन हेंडरसन को। 2019-20 के लिए फुटबॉल लेखक संघ का फुटबॉलर ऑफ द ईयर से सम्मानित जॉर्डन हेंडरसन को किया गया है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। मिलते हैं न्यू सेशन में। Thank you.